बॉल्यूड इंडिस्ट्री के जाने माने अभिनेता सनी दियोल पर किसानों ने यारोब लगाए हैं कि सनी दियोल किसान और सिखों के हालातों पर फिल्म बनाते हैं और देश भक्ति का दावा करते हुए फिल्मों से खूब पैसा कमाते हैं फिल्मों के अलावा राजनीती में भी सनी दियोल ने किसानों के मुद्दे उठा कर चुनाव लड़े और चुनाव में जीत भी हसिल की गौर तलब है कि सनी दियोल गुर्दासपूर से MP हैं और सनी दियोल बीजेपी पार्टी के नेता हैं वहीं हम सनी दियोल का वो सच बताने वाले हैं जिसने सोशल मीडिया पर काफी तहल का मचा रखा है और सनी दियोल का ये सच आपको सोचने पर मजबूर कर देगा लेकिन इससे पहले गुर्दासपूर के किसानों की शिकायत सुनना भी जरूरी है दरसल किसान बिल के विरोध प्रदेशन में किसान कई गंबीर समस्याव से जूज रही है और ऐसे में पंजाब के किसानों की ये शिकायत है कि पंजाब में गुर्दासपूर के MP सनी दियौल किसानों के साथ दो कदम भी नहीं चले जबकि लोग सवाचुनाब में उन्हें सबसे ज़ादा वोट किसानों नहीं दिये थे वहें गुर्दासपूर के MP सनी दियोल से किसानों की दूसरी शिकायत है कि अगर सनी दियोल सड़क पर उतर कर किसानों का समर्थर नहीं कर सकते हैं तो क्या सनी दियोल मीडिया के जरिये किसानों के हिद में बयान नहीं दे सकते सनी देओल ने किसान बिल पर कोई भी बयान बाजी नहीं की है हलाकि चुनाब के वक्त सनी देओल ने किसानों की मदद करने के काफी बड़े बड़े वादे किये थे ऐसा खुद पंजाब के किसानों का कहना है बेराल इस बीज जो सबसे बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है वो ये कि सनी देवल मंगलवार एक नवंबर को कॉर्णा की चपेट में आ गए है और सनी देवल ने खुद को अपने मनाली फार्म हाउस में आईसोलेट कर लिया है यहां गुर्दासपुर के ही रहने वाले कुछ किसानों का कहना है कि सनी देवल बस कोर्णा वायरस की चपेट में आने का जुटा दावा कर रहे है और सनी देवल ने किसानों से अपना पल्ला जारने के लिए नई रणनीती अपनाई है दरसल मेडे रिपोर्ट्स की माने तो कुछ करीबी सूत्रों से जानने को मिला है कि सनी देओल ने खुद के कौर्णा पॉजटिव होने की अववाएं जान बूश कर मीडिया में चलाई है ताकि उन्हें किसानों की मदद ना करने का बहाना मिल सके और जब चुनाव के वक्त ये सवाल खड़ा हो कि सनी देओल ने किसानों का समर्थन क्यों नहीं किया था तो सनी देओल ये कह सकें कि वो आईसोलेशन में थे भेराल किसानों की ये गंबीर आरोप सनी देओल के खिलाफ तब और भी ज़्यादा शक पैदा करते हैं जब कॉर्णा पोजिटिव होने के बावजूद भी सनी देओल मनाली में अपने फार्म हाउस पर छुटिया मनाने चले जाते हैं बता दें किसानों का कहना है कि सनी देओल फेक परसनेलिटी है और उन्होंने अपनी फैन फोलॉइंग का गलत फायदा उठाया है सनी देओल पर आरोप हैं कि अपनी फिल्मों के जरीए वो लोगों के बीच ये ब्रहम फैलाते हैं कि सनी देओल किसानों और सिखों की कितनी चिंता करते हैं हलाकि अब जब किसान इन मुश्किलों घरे दूर से गुजर रहे हैं तो सनी दियोल को औरना वायरस का बहाना बना कर किसानों से अपना पला जाड रहे हैं भेराल किसानों के इनी शिकायतों और आरोपू से आप कितना सहमत हैं हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूले दुनिया भर की तमाम ताजातरीन खबरों के साथ बने हैने के लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है साथ ही बैर आइकन दबाएं ताकि आपसे मिशना हो हमारा कोई भी लेटर्स अबडेट